जब एक शॉट ने तोड़ा स्टेडियम का मीडिया बॉक्स कैसे रोहिट शर्मा ने बीच मैदान पर अपने कंदे की सरजरी कर डाली और बीच मैच में पैराशूट से ये किसने एंट्री मारी तो चलिए आज आपको दिखाते हैं क्रिकेट के ऐसे ही one in a billion moments दोस्तों imagine करो एक batsman अपनी century से बस एक hit ही दूर हो और आउट हो जाए कितना disappointment होता है न CPL के एक मैच के दौरान युनिवर्स बॉस क्रिस गेल के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था गेल 94 रंस पर आउट होकर पविलियन जाही रहे थे तब ही अंपायर उन्हें रुकने के लिए कहते हैं और जब अंपायर नो बॉल चेक करते हैं तो बोलर का पैर क्रीज से काफी आगे होता है जिसके बाद गेल को एक बार फिर से मौका मिलता है और वो अगली ही बॉल पर सिक्स मार कर अपनी सेंचुरी पूरी कर लेते हैं अब आप इसको रेर मॉमेंट बोलोगे या लखी कॉमेंट में बताओ कहानी है साल 2022 के आशिस की आस्ट्रेलिया के विशाल स्कोर को चेस करते हुए इंगलेंड की हालत बहुत खराब थी कंगाली में इंगलेंड का आटा गीला होने ही वाला था कि बेंट स्टोक्स के साथ हुए एक मुमिन ने सभी को सर्प्राइस कर दिया दरसल ऑस्ट्रेलिया के कैमरोन ग्रीन एक इंस्विंगर बॉल फेकते हैं जिसे बेंट स्टोक्स मिस्जज करते हैं और लीव कर देते हैं ग्रीन की बॉल सीधा स्टंप से टकराती है लेकिन मज़े की बात तो ये है कि इतनी स्पीड से बॉल स्टंप से टकराने के बावजूद बेल्स नहीं गिरती किसी को भी अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा था और कुछ फील्डर्स को ऐसा भी लग रहा था कि शायद बॉल स्टोक्स के बल्ले से टकरा कर गई है पर रीपले देखने के बाद सबी हैरान रह जाते हैं कि ये हुआ कैसे ये तो सच में बहुत अनोखा सीन था दोस्तों आपने बल्ले बास के बोल्ड होने के बाद स्टंप्स को हवा में उड़ते तो देखाई होगा पर जौफरा अर्चर ने एक ऐसी बॉल कर दी जिसको स्टंप्स ने अपरकट मारते हुए सिक्स पर भीज दिया मौका था बांगलादेश और इंगलेंड के बीच मैच का जौफरा अर्चर की एक तेज तर्रार बॉल सौम्य सरकार के स्टंप्स उड़ाती है और विकेट कीपर को चकाती हुई सिक्स पर चली जाती है जी हाँ दोस्तों स्टंप्स से टकराने के बाद अकसर बॉल बाउंडरी तक ट्रावल कर ही लेती है लेकिन जौफरा अर्चर की ये बॉल सीधे सिक्स पर पहुँची जो अपने आप में अन्बलीविबल है दोस्तों हमारे रोहिट शर्मा सिर्फ हिटमैन नहीं बलकी सूपरमैन भी है और इंगलिंड के खिलाफ इस मैच में उन्होंने ये प्रूफ भी कर दिया दरसल हुआ कुछ यूं की जडेजा की एक बॉल पर लियम लिविंग स्टोन एक पावरफुल शॉट मारते हैं बॉल को कैच करने के चक्कर में रोहिट अपने हाथों को कुछ ज्यादा ही स्ट्रेच कर लेते हैं और बॉल भी उनके हाथ पर जाकर लगती है जिसके बाद उनका शोल्डर डिस्लोकेट हो जाता है आपको बता दू कि इस टाइप की इंजरी बहुत पेइनफुल होती है और एक क्रिकेटर को इससे रिकवर करने में महीनों का समय लग जाता है लेकिन रोहिद बॉल लगने के बाद दर्द का नाटक ना करते हुए शांती से अपने कंदे को वापिस रोटेट करते हैं और बोन को वापिस प्लेस में ले आते हैं अब भाई कहना तो नहीं चाहिए पर अगर यही इंजुरी कहीं हार दे कि आप बुमरा को हुई होती तो शायद वो सालों तक क्रिकेट खेलते नजर नहीं आते दोस्तों बचपन में क्रिकेट खेलते हुए किसी की खिड़की का ग्लास तो आपने जरूर फोड़ा होगा लेकिन एक ऐसा भी धाकर बल्लेबाज है जिसने ये कारनामा इंटरनाशनल क्रिकेट में करके दिखाया मैं बात कर रहा हूँ हम सभी के फेवरिट रिंकू सिंक की साउथ आफरिका के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच में रिंकू ने एक ऐसा शॉट मारा जो सीधिस सिक्स पर गया और सामने बने मीडिया बॉस का काच तूड़ गया अब एक तरफ जहां रिंकू के फैंस उनकी तारीफ करते नहीं ठक रहे थे वहीं तूटे हुए ग्लास की फोटो भी जबरदस्त वाइरल हुई और जब रिंकू से इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने मजाक मजाक में इसके लिए माफी भी मांग ली दोस्तों अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ क्रिकेट का सबसे अजीब आउट मौका था बांगलादेश और श्रीलंका के बीच मैच का श्रीलंका का विकेट गिरने के बाद आंजलो मैथिउस मैदान पर उतरते हैं और क्रीस तक पहुँचकर बैटिंग के लिए तयार हो ही रहे होते हैं क्योंके हेलमेट का स्ट्राप तूट जाता है अब ऐसे में मैथिउस को पविलियन से अपने लिए दूसरा हेलमेट मंगाना पड़ता है पर बांगलादेश के कैप्टन शकीबल हसन को मैथिउस की तरफ से हो रही ये देरी बिलकुल भी रास नहीं आती है और वो तीन मिनट रूल के तहट आउट की अपील कर देते हैं एक पल को तो अंपायर को अपने काउनों पर यकीन नहीं हो रहा था पर बाद में उन्हें मैथिउस को आउट देना ही पड़ता है और इस तरह श्री लंका के आंजलो मैथिउस इंटरनाशनल क्रिकेट में त्री मिनट रूल से आउट होने वाले बल्ले बास बन जाते हैं दोस्तों आपने बारिश के कारण क्रिकेट मैच रुकते तो बहुत देखा होगा पर कभी चक्कों की बारिश रुकते देखा है मौका था BBL के मैच का जिसे मेलबर्न के डॉकलिंड स्टेडियम में खेला जा रहा था आपको बता दूँ कि ये दुनिया कए कुछ चुनिंदा स्टेडियम में से एक है जिसके उपर चट है जिससे बारिश को रोका जा सके लेकिन इसने तो चक्के को ही रोक लिया बल्ले बाज एक उचा शौट मारता है जो सीधे जाकर चट से टकराता है नीचे खड़ा फील्डर कैच लेने की कोशिश तो जरूर करता है पर पकड़ नहीं पाता पर यार कैच पकड़ने का कोई मतलब भी नहीं था क्योंकि अंपायर इसे डेट बॉल दे देता है और बोलर को फिर से बॉल फेकनी पड़ जाती है अब देखते हैं किस-किस को पता है कि इन स्टेडियम्स को क्या बोलते हैं दोस्तों हाल ही में जब भारत और साउथ आफरिका के बीच ODI माच चल रहा था उस दोरान एक बंदा पैरशूट से उड़ते हुए स्टेडियम में लांड करता है जिसे देख कर सभी हैरान रह जाते हैं आई मीन जरा सोचों कि ये कितना बड़ा सिक्योरिटी इशू बन सकता है क्या पता चलते माच में कोई टेररिस्ट उतर जाता कुछ लोग तो ये सोच रहे थे कि इंडियन टीम के माच में एक बार फिर जारवों ने इंट्री ले लिए है पर आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं था दरसल ये ODI माच पिंक डे के दिन खेला जा रहा था जिसे महिलाओं के बीच ब्रेस्ट कैंसर को लेकर अवेरनेस फैलाने के लिए सलिब्रेट किया जाता है ये पूरा इंसिडेंट कोई सिक्योरिटी इशू नहीं है और नहीं यहां किसी श्रीलंकन टीम का स्वागत हुआ है ये तो पाकिस्तान सूपर लीग के एक माच का सीन है साल 2018 के PSL में कराची केंग्स और पेशावार जलमी के बीच एलिमिनेटर माच होना था लेकिन बारिश के कारण मैदान घीला था अब भाई मैदान जल्दी सूप पाए इसलिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मैदान में चौपर भीज दिया वैसे मैदान सुखाने का तरीका तो थोड़ा केजूल था पर आप इसके बारे में क्या विचार रखते हो कॉमेंट करके बताओ दोस्तों ये तो हम सभी जानते हैं कि न्यूजिलेंड वर्ल्ड क्रिकेट की बेस्ट फिल्डिंग साइड्स में से एक है लेकिन ये वाला कैच देखकर आप न्यूजिलेंड टीम के फैन हो जाने वाले हो आडम मिलने की बॉल पर बांगलादेश के शौरिफुल इसलाम तेजी से बल्ला घुमाते हैं और बॉल डीप मिड विकेट की बाउनरी की ओर जाती है यहां फिल्डिंग कर रहे विल यंग बॉल को मिसजज करते हैं और थोड़ा आगे निकल जाते हैं लेकिन यंग समय रहते अपनी गलती को सुधारते हैं और डाइव लगाते हुए बाउनरी से महस कुछ इंच पहले कैच पकड़ लेते हैं तो दोस्तों ये थे क्रिकेट के कुछ ऐसे मोमेंट्स जिनको लाइव देखने के लिए किसमत लगती है पर हम यहां आपको फ्री में दिखा रहे हैं ऐसे ही और मोमेंट्स देखने के लिए यहां पर क्लिक करिए धन्यवाद